Good morning friends, geography में एक नए चैप्टर के साथ फिर से हाजिर हैं। आज क्या पढ़ेंगे हम लोग? तो आज हम लोग पढ़ेंगे Economic Geography यानी आर्थिक भूगोल। क्लियर है? ये मतलब क्या हुआ कि इससे पहले हम लोग ज्योग्राफी के तमाम जो चैप्टर होते हैं जैसे geomorphology, oceanography, climatology, environmental geography, फिर population geography, rural settlement and urban settlement, इतना पढ़ चुके हैं। और आज हम लोग क्या देखेंगे तो आर्थिक भूगोल यानी Economic Geography के बारे में समझेंगे। सिंपल यहाँ देख लीजिए, आर्थिक भूगोल का मतलब क्या? आर्थिक भूगोल के अंतर्गत उन सभी भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन होता है जो वस्तुओं के उत्पादन, परिवहन तथा विनिमय को प्रभावित करते हैं। मतलब क्या समझे हम लोग कि इसमें हम लोग मानव जो आर्थिक क्रियाएं करता है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। क्लियर है? देखते हैं आर्थिक गतिविधियां यानी इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होगी। आर्थिक भूगोल के अंतर्गत आर्थिक गतिविधियां मानव की आर्थिक क्रियाओं की क्षेत्रीय भिन्नताओं तथा उनके स्थानिक वितरणों और संबंधों का अध्ययन करती है। आर्थिक भूगोल मानव भूगोल की एक प्रमुख शाखा के रूप में स्थापित हुई जो मानवीय आर्थिक कार्यकलापों का पृष्ठभूमि सॉरी भूपृष्ठ पर विविधता तथा तत्संबंधी भूदृश्यों की विवेचना से संबंधित है। पृथ्वी के धरातल पर विभिन्न प्रदेशों में निवास करने वाले मानव वर्गों की आर्थिक क्रियाएं भिन्न भिन्न होती है और उनसे विभिन्न आर्थिक क्रियाएं जन्म लेती है। मानव वर्ग तथा भौगोलिक वातावरण के सहयोग से विभिन्न दैनिक के समाधान यानी रोजमर्रा के समाधान हेतु प्रयास किए जाते हैं। आर्थिक भूगोल का विकास सर्वप्रथम वाणिज्यिक भूगोल के रूप में हुआ था। आर्थिक भूगोल के अंतर्गत आर्थिक गतिविधियों का विकास वाणिज्यिक भूगोल के रूप में उन्नीस सॉरी अठारह सौ बासठ में प्रकाशित पुस्तक याद कीजिए, क्या नाम था? Geography des wealth lands, geography des wealth lands माना जाता है। इस पुस्तक के रचयिता कौन थे? बहुत महत्वपूर्ण। तो इस पुस्तक के रचयिता थे एंड्री। क्या नाम था? ज्योग्राफी डेस वेल्थ लैंड्स, रचयिता एंड्री थे। चिलोस्म, चिलोस्म के अनुसार, चिलोस्म के अनुसार आर्थिक भूगोल के अंतर्गत आर्थिक गतिविधियां उन सब भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन होता है या करता है जो वस्तुओं की उत्पत्ति, उनके विनिमय एवं स्थानांतरण पर प्रभाव डालती है। यानी उत्पत्ति मतलब क्या, प्रोडक्शन, विनिमय मतलब क्या, वहाँ क्या उसका व्यापार मतलब, व्यापार मतलब क्या, उसकी खरीद बिक्री, और स्थानांतरण यानी कि ट्रांसपोर्टेशन पर जो प्रभाव डालता है वही क्या है, तो आर्थिक भूगोल में इन्हीं सब के बारे में पढ़ाई होती है। सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक जो बार बार आता है देख लीजिए, आर्थिक गतिविधियों के अंतर्गत मानव की आर्थिक क्रियाओं को कितने भागों में, तो तीन भागों में बांटा गया है। यहाँ देखिए, आर्थिक भूगोल मानव की समस्त आर्थिक क्रियाओं व जीविकोपार्जन के साधनों का अध्ययन करता है। मानव की उत्पादन संबंधी आर्थिक क्रियाओं को टूमैन एवं अलेक्जेंडर द्वारा निम्न श्रेणियों में बांटा गया। क्या नाम था इनका? टूमैन एवं अलेक्जेंडर महोदय ने। इन्होंने क्या बांटा देख लीजिए। प्राथमिक क्रियाविधि मतलब इसमें क्या होगा, प्राथमिक क्रियाविधि मतलब इसके अंतर्गत प्राकृतिक प्रदत्त संसाधनों का सीधा उपयोग। सामान्यतः क्या होता है, कृषि एंड अलाइड सेक्टर, जैसे कृषि कार्य में मिट्टी का सीधा उपयोग फसलें उगाने के लिए किया जाता है। इस प्रकार जल क्षेत्रों में मछली पकड़ना, खानों से कोयला, लोहा आदि खनिज निकालना, वनों से लकड़ियाँ काटना अथवा पशुओं से ऊन, चमड़ा, बाल, खाले, हड्डियाँ आदि प्राप्त करना, ये सब क्या है तो प्राथमिक उत्पादन क्रियाएं हैं। इनसे संबंधित उद्योगों को प्राथमिक आर्थिक गतिविधियों की श्रेणी में या प्राथमिक गतिविधियां कहा जाता है। इस समूह में कार्यरत व्यक्ति लाल कॉलर श्रमिक कहलाता है। याद कीजिए, प्राथमिक उद्योग यानी कि जो कृषि एंड अलाइड सेक्टर है उसमें लगे लोग क्या कहेंगे तो रेड कॉलर श्रमिक कहलाते हैं, लेबर, रेड कॉलर लेबर मतलब प्राइमरी सेक्टर यानी कि प्राथमिक गतिविधि में लगे हुए मजदूर। दूसरा होता है द्वितीय गतिविधियां यानी सेकेंडरी एक्टिविटीज। इनके अंतर्गत प्रकृति प्रदत्त संसाधनों का सीधा उपयोग नहीं किया जाएगा, माने यानी कि इसमें प्रोसेसन होगा। प्रोसेसिंग किसका होगा, जो कृषि एलाइड सेक्टर है, जो उससे उत्पादित माल है, प्रोडक्शन है, उसका प्रोसेसिंग किया जाएगा, बल्कि उनको साफ, परिष्कृत अथवा परिवर्तित कर उपयोग के योग्य बनाया जाता है। इससे उनके मूल्य में क्या होगा तो वृद्धि हो जाएगी। जैसे लोहे को गलाकर इस्पात के यंत्र अथवा अन्य वस्तुएं बनाना, गेहूं से आटा या मैदा बनाना, कपास और ऊन से कपड़ा बनाना, लकड़ी से फर्नीचर, कागज आदि बनाना। इन वस्तुओं को तैयार करने वाले उद्योगों को क्या कहा जाता है तो इसको गौण उद्योग कहा जाता है। क्या नाम है, गौण उद्योग। और इस समूह के व्यक्ति को क्या कहा जाएगा, नीला कॉलर यानी ब्लू कॉलर श्रमिक या लेबर। तो रेड कॉलर लेबर कृषि एंड एलाइड सेक्टर यानी कि प्राइमरी सेक्टर यानी प्राथमिक सेक्टर लगे लोग, और द्वितीय यानी सेकेंडरी सेक्टर वाले लोग क्या कहेंगे तो ब्लू कॉलर जॉब वाले कहलाते हैं। और इसको क्या कहा जाता है, इसको अलग नाम गौण सेक्टर। और यह क्या होता है तो यह प्राइमरी जो उत्पाद होते हैं उस पर ही आश्रित और उसको ही परिष्कृत करने का काम करते हैं।
तीसरा देखिए, तीसरा होता है तृतीयक गतिविधियां यानी टर्सरी एक्टिविटी। इसमें क्या होगा, इसके अंतर्गत ये वे सभी क्रियाएं आती हैं जो प्राथमिक व द्वितीयक उत्पादन की वस्तुओं को उपभोक्ता उद्योगपतियों तक पहुंचाने से संबंधित है, यानी कि यह सेवा क्षेत्र है, यह कम्युनिकेट करेगा। इस प्रकार की क्रियाओं के अंतर्वहन, वस्तुओं का स्थानांतरण यानी ट्रांसपोर्टेशन, संचार, संवाद वाहन कम्युनिकेशन, वितरण यानी डिस्ट्रीब्यूशन एवं संस्थाओं और व्यक्तियों की सेवाएं तथा विनिमय सम्मिलित की जाती है। यह कहा जाए समान अर्थों में तो जो यह बिचौलिया वर्ग है मुख्य रूप से। इस समूह के संलग्न व्यक्ति गुलाबी कॉलर, क्या नाम इनका, पिंक कॉलर जॉब, मतलब क्या होगा, टर्सरी सेक्टर वाले पिंक कॉलर जॉब। इसमें कौन कौन आएंगे, तो इसमें जो कम्युनिकेट वाले करने वाले, ट्रांसपोर्टेशन करने वाले, डिस्ट्रीब्यूशन करने वाले एवं संस्था आदि जो या व्यक्तियों की सेवाओं जैसे हॉस्पिटलिटी आदि जो कार्य करने वाले हैं, ये सब क्या है तो टर्सरी सेक्टर में आते हैं। और चतुर्थ गतिविधियाँ, चतुर्थ सेक्टर में कौन आएगा, चतुर्थ गतिविधियाँ विशेष प्रकार के सेवा कार्य स्पेशल होगा, जैसे जिनका संबंध व्यावसायिक तथा प्रशासकीय सेवाओं से है। इन सेवाओं के अंतर्गत वित्तीय, बैंक, स्वास्थ्य सेवा, हॉस्पिटल, सूचना प्रक्रमण यानी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग, शिक्षण, राजकीय सेवाएं, स्कूल कॉलेज आ जाएगा, मनोरंजन क्रिया सम्मिलित होते हैं। सभी चतुर्थ गतिविधियां कार्यालय भवन या विद्यालय, थिएटर, होटल तथा चिकित्सा संस्थान द्वारा प्रदत्त विशेषीकृत वातावरण स्पेशलाइज्ड इन्वायरमेंट में होती है। इस समूह के व्यक्तियों को सफ़ेद कॉलर श्रमिक यानी वाइट कॉलर वर्कर कहा जाता है। तो चतुर्थ वाले वाइट कॉलर, तृतीयक श्रेणी वाले क्या कहेंगे, pink collar job, secondary sector वाले क्या कहेंगे, वे लोग हो जाएंगे ब्लू कॉलर जॉब, और प्राइमरी सेक्टर वाले रेड कॉलर जॉब। क्लियर है। अब आगे देखिए पंचम गतिविधियां, पांचवा सेक्टर क्या कहलाता है, अन्य गतिविधियों की तुलना में पंचम गतिविधियां बहुत प्रतिबंधित आकार में हैं, बहुत छोटे हैं। इसके अंतर्गत महत्वपूर्ण योजना तथा समस्या निदान मूलक सेवाएं प्रदान करने वाले शोध वैज्ञानिक, विधि अधिकारी, वित्तीय सलाहकार, व्यावसायिक परामर्शदाता, प्रोफेशनल कंसुलेट कंसल्टेंट्स इस समूह के अंतर्गत आते हैं। इस समूह में कार्यरत व्यक्तियों को सुनहरी कॉलर श्रमिक यानी गोल्ड कॉलर वर्कर कहते हैं। गोल्ड क्यों? क्योंकि ये तो सबसे टॉप पर है भी, ये क्रीम है समाज का। आगे बढ़ते हैं। अब आगे हम लोग देखेंगे प्राथमिक गतिविधियों की व्यवस्था को प्रभावित करने वाले स्थानीय कारक। जैसे प्राथमिक गतिविधियों की व्यवस्था को अनेक बातें प्रभावित करती हैं। इनके अंतर्गत जैसे भौतिकी, भौतिक यानी फिजिकल, आर्थिक, इकोनॉमिक एवं सामाजिक यानी कल्चरल जो प्रमुख कारक आते हैं, फैक्टर है माने जाते हैं, जिनका वर्ग वर्णन इस प्रकार कर सकते हैं। जैसे पहला होगा भौतिक कारक, मतलब इसके अंतर्गत प्राथमिक आर्थिक गतिविधियों पर प्रभाव डालने वाले घटक जैसे भूमि की प्रकृति, वहाँ की जब भूमि कैसी है, मिट्टी के गुण, मिट्टी उपजाऊ हो सकता है, मिट्टी अनुपजाऊ हो सकती है, तापमान, तापमान कैसा है, वर्षा की मात्रा आदि प्रमुख घटक हैं। इनमें से अनेक घटकों में मानव ने प्रयास से परिवर्तित कर दिए हैं, जैसे कि जहाँ की मिट्टी कम उपजाऊ है वहाँ पर उर्वरकों की व्यवस्था करके क्या किया, मानव ने उसको खेती के योग्य मिट्टी बना दिया। पहाड़ है तो पहाड़ पर ढाल सीढ़ी नुमा खेती करना आरंभ कर दिया। जहाँ पर पानी न है वहाँ पर सिंचाई की व्यवस्था कर दिया। मानव मानव बहुत मानव ने बहुत तरह के काम किए हैं। जिन भूभागों में जल का अभाव पाया जाता है वहाँ कृषि के लिए सिंचाई के साधन उपलब्ध किए गए। जहाँ मिट्टी की उर्वरा शक्ति समाप्त हो गई है वहाँ खाद आदि देकर उसे पुनः उर्वरा किया गया। किंतु जिन क्षेत्रों में ऐसा संभव नहीं हो पाया वहाँ उसने कृषि के स्वरूप को ही बदल दिया। जैसे अत्यंत शीत प्रदेशों में शीघ्र पकने वाली फसलों का आविष्कार किया गया। अनेक क्षेत्रों में रोगों और कीड़ों से मुक्त बीजों का प्रयोग कर उत्तम फसलें प्राप्त की जाती हैं, जैसे बीटी कॉटन। उसी प्रकार जल क्षेत्रों में मछली पकड़ना, खानों से कोयला, लोहा आदि खनिज निकालना, वनों से लकड़ियाँ काटना अथवा पशुओं से ऊन, चमड़ा, बाल, खालें, हड्डियाँ आदि को प्राप्त करने की क्रियाओं को भौतिक घटक यानी प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से प्रभावित करता है। और प्राथमिक आर्थिक क्रियाओं को प्रभावित करने वाले भौतिक घटक के अंतर्गत कुछ दशाएं हैं, जैसे पहला जलवायुविक दशाएं, मतलब प्राथमिक आर्थिक गतिविधियों पर सर्वाधिक प्रभाव तापमान और वर्षा का पड़ता है, यानी क्लाइमेटोलॉजी से बात संबंधित। जैसे कृषि कार्य में पौधों को बढ़ने के लिए एक निश्चित तापमान की आवश्यकता होती है, उससे कम तापमान पर क्या होगा, अंकुर निकलना ही संभव नहीं है। अधिक तापमान है तो क्या होगा, पौधे सूख जाएंगे। साधारणतः जिन भूभागों में ग्रीष्मकालीन औसत तापमान 50 डिग्री सी से कम मिलता है वहाँ खेती नहीं की जा सकती है। हम्म। जिन भूभागों में ग्रीष्मकालीन औसत तापमान 50 डिग्री सी से कम नहीं, सॉरी, और अधिक मिलेगा वहाँ ना खेती ना होगी। 50 डिग्री सी बहुत होता है। अर्थात किसी प्रदेश विशेष में कौन सी फसलें उत्पन्न की जाती है, साल में कितनी फसलें ली जा सकती हैं और कृषि कार्य का क्या स्वरूप होता है, यह सब जलवायु पर ही निर्भर करता है। जलवायु ही मनुष्य को साधन संपन्न बनाती है। खनिज संपत्ति का समुचित विदोहन जलवायु की अनुकूलता पर ही निर्भर है। प्रतिकूल जलवायु वाले प्रदेशों में भूगर्भ में छिपी विभिन्न खनिज संपदा का पता लगाना कठिन कार्य है, जैसे कि हिमालय में, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव यानी आर्कटिक और अंटार्कटिका प्रदेश में, वहाँ से खनिज पदार्थ भी निकालना अभी तक खोज ही नहीं हो पाया है, तो निकलेगा कैसे।
देखिए उदाहरण, टुंड्रा प्रदेश वर्ष भर हिमाच्छादित रहते हैं, परिणाम स्वरूप खनिज संपदा के स्रोत ढूंढ निकालना एक कठिन कार्य है। ठीक इसी भांति भूमध्य रेखीय प्रदेशों में सघन वनों एवं दलदली भूमि के कारण, जैसे अमेजन फॉरेस्ट, कांगो नदी घाटी के कारण खनिज संपदा का ठीक से सर्वेक्षण ही नहीं हो पाया है। अतः वहाँ पर क्या है, आज भी गरीबी विद्यमान है। प्रतिकूल जलवायु वाले प्रदेशों में स्थित खनिज भंडारों का दोहन मानव द्वारा तभी किया जा सकता है जबकि वे अत्यधिक मूल्यवान हों। पैसे जैसे कि दक्षिण अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल से हीरे और सोना प्राप्त करना, ऑस्ट्रेलिया के कालगुर्डी और कुलगार्डी खदानों से सोने की का निष्कर्षण कैसे होता है, क्योंकि ये धातुएं अत्यधिक मूल्यवान हैं, तभी तो वहाँ पर मजदूर से लेकर उनको पीने के लिए पानी तक सबके सब हवाई जहाज़ से पहुँचाए जाते हैं। ध्रुवीय प्रदेशों में ग्रीनलैंड के तटवर्ती क्षेत्रों में क्रिसोलाइट की उपलब्धि का सर्वेक्षण किया जा चुका है, परंतु कठोर एवं दुखदायी जलवायु के कारण उचित विदोहन और भावी अन्वेषण असंभव है। भूमि की प्रकृति, खेती उन्हीं भूभागों में की जाती है जहां हल चलाने के लिए समतल भूमि मिलती है। ऐसे भागों में ही यंत्रों का उपयोग किया जा सकता है तथा फसलों को ढोने की सुविधाएं मिलती हैं। वस्तुतः नदी घाटियों में, पहाड़ी ढालों पर, उपजाऊ समतल भागों में, समुद्र तटीय मैदानों में ही कृषि की जा सकती है, हर जगह न होगा।